Hello dear friends, welcome to this video. इस वीडियो के अंदर हम लोग ये question number 6 को discuss करने बारे हैं. बहुत simple सा है, लेकिन ये जो problems होता है उसमें difficulty क्या होता है. Students ये पूछते रहते हैं कि sir इसको लिखना कैसे हैं. ठीक है, तो आज हम लोग वो समझेंगें, उसके साथ साथ concept पे हमारे equally ध्यान रहे हैं. तो question number 6 को पहले question अच्छे से पढ़ना बहुत जरूरी है. Simple से होता है, लेकिन अगर question से गलत पढ़ लिया, गलत समझा, तो answer टोटली रॉंग हो जाए. ठीक है, तो पहले question पढ़ता, a box contains 5 red, 8 blue, 3 green pens, रुटुजा wants to pick one pen at a random. What is the probability that the pen is blue? यानि कि उसके पास एक box है जसके अंदर, जैसे कि मैंने डॉख करने की कोशिश किया, वहाँ पह है 5 red pen, 8 है blue color pen, और 3 है green color pen. तो आपका जो sample space है, that is nothing but 10 all pens. ये जो box के अंदर जितने पहन है, that is nothing but simple space. अब question क्या आता है, ऐसे time पर क्या हम लोग sample space लेख पाएंगे, क्या आपको ऐसे अलग-अलग draw करना होगा, तो answer is no. आपको क्या करना है, आपको सिफ सीधा N of S लिख देना, क्या ऐसे time पर जब आप elements को describe नहीं कर पाते हो, because वो दिये इस तरीके से 5 red pen, अगर आप बहुत जादा जाहना चाहते हैं, तो आप क्या करो, let R1 denote the first red pen, let R2 denote the second red pen, लिकिन वो क्या हो जाएगा, वो थोड़ा ज्यादा ही हो जाएगा, भाई ये problem में है, कुछ नहीं, answer ऐसे आना चाहिए था, लेकिन हम लोग क्या है, कि paper में अगर आया, तो लिखना तो है कुछ, तो क्या लिखेंगे, आप ये सब चीजे draw नहीं करोगे, आप क्या लिखोगे, आप directly लिखोगे, कि आपका sample space है, box, और box के अंदर pen कितना है, तो आप directly लिखोगे, n of s is equal to, total pen कितना है, तो 5 plus 8 plus 3, यानि कि total होगे 16 pen, ठीक है, your sample space is nothing but a box, your s is nothing but a box, उसके अंदर कितने pen है, तो 16 है, अब रुतु जाने क्या क्या, कितना लिया, एक pen उठा रही है, और उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए blue pen का probability, ठीक है, तो blue pen कितना है, तो blue pen क्या है, तो उधर है 8 blue pen, तो मुझे a, event तो describe करना पड़ेगा, तो मैं लिखता हूँ, a is the event, is the event, that the pen drawn is of blue color, right, is of blue color, okay, अब n of a क्या होगा, तो n of a यानि कि क्या होता है, कि कितने pen है, उसके पास blue pen कितने है, तो box के अंदर blue pen है, 8, यानि कि n of a होगया, 8, अब क्या करना है, अब हम इसे formula लिखना है, तो probability of a is equal to n of a divided by n of s, correct, it is what, it is same as 8 by 16, that is same as half, इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो, 0, fine, 5 लिखो, या 50% लिखो, all are correct, क्योंकि 50% of the pen are of blue color, there are 50% chances, और I will say there are 50% is the probability, that the, एक अगर pen उठाया, तो वो blue color का, ठीक है, तो इस तरीके से हमने किया question number 6, आपको ये मेरा idea कैसा लगा है, please इसे comment box में लिखे, आपके अगर कोई suggestions है, doubt है, तो comment box में लिखे, ठीक है, अगर आप इस channel पे नए है, तो please इसे subscribe कीजिए, हमें support कीजिए, और अपने friends के साथ share किए, okay, bye bye, की içerisal खुरी के वे उड़म предложili जिए-अ- 기क, टीक, आपके है, आपके, आपके है, आपके है, आपके है से ह métर। कि ढई आओ आपके है अपके अपकेहा, हमे deepestई burada